प्यारे बच्चों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Knowledge Plan पर। और Knowledge Plan पर हमने स्टार्ट किया NCERT मैथमेटिक्स की सीरीज, जिसमें हम सबसे पहले टेंथ प्लस वन और प्लस टू क्लास के मैथमेटिक्स को सोल्व कर रहे हैं। और ये सीरीज सभी विद्यार्थियों के लिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, चाहे वो CBSE बोर्ड से हो या अन्य किसी बोर्ड से। और इसी सीरीज के अंतर्गत आज हम आपके लिए लेकर के आए हैं टेंथ क्लास का जो चैप्टर नंबर थर्टीन है, जिसका नाम है Surface Areas and Volumes, उसकी एक्सरसाइज 13.2 का ये सेकंड पार्ट। और एक्सरसाइज सेकंड 13.2 को स्टार्ट करने से पहले जिन विद्यार्थियों ने अभी तक Knowledge Plan चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दें ताकि प्रत्येक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। वीडियो को ज्यादा से ज्यादा अपने साथियों के साथ शेयर करें, कमेंट करें और लाइक करें। तो चलिए देखते हैं आज का काम। क्वेश्चन नंबर सिक्स से आज स्टार्ट करेंगे। क्वेश्चन नंबर फाइव तक हम ऑलरेडी कर चुके हैं। तो यहां पर दिया क्या है देखो बच्चों, क्वेश्चन नंबर जो सिक्स है उसमें दिया है आपको, दिया है एक सिलेंडर, और जो सिलेंडर है इसकी हाइट और रेडियस दे रखी है बच्चों। मान लेते हैं इस प्रकार से हम इसका फिगर ड्रॉ कर लेते हैं। तो ये है आपके पास एक सिलेंडर और इसकी जो हाइट है, हाइट दे रखी है बच्चों कितनी, 220 सेंटीमीटर। तो पहले फिगर बनाते हैं और इसकी फिर हाइट दिखा दिखाते हैं कितनी, 220 सेंटीमीटर। तो ये तो हो गई हाइट 220 सेंटीमीटर। उसके बाद इसकी जो रेडियस है, तो इसका डायमीटर दे रखा है इसने 24 सेंटीमीटर, तो रेडियस कितनी हुई 12 सेंटीमीटर। अब इसके ऊपर एक और सिलेंडर रखा गया बच्चों, तो किस प्रकार से, ये ऐसे है इस प्रकार। तो यहां पर फिर दूसरा सिलेंडर रखा है, इसकी जो हाइट है वो कितनी दे रखी है इसने, वो दी है इसने हाइट एंड रेडियस। तो ये है आपके पास कितनी, इसकी जो हाइट दे रखी है इसने वो दी है 60 सेंटीमीटर और रेडियस दी है 8 सेंटीमीटर, तो ये होगी 8 सेंटीमीटर। तो इस प्रकार का एक पोल है, ठीक है, आयरन पोल है। तो कहता है find the mass of the pole given that 1 centimetre cube of iron has approximately 8 gram mass, use pi 3.14। तो देखिए बच्चों, इस पोल का मास आपको निकालना है। तो मास निकालने के लिए फर्स्ट ऑफ ऑल तो हम क्या निकालते हैं, वॉल्यूम निकालते हैं। तो वॉल्यूम ऑफ पोल क्या हो जाएगा, वॉल्यूम ऑफ पोल। तो वॉल्यूम निकालने के लिए आपको पता ही है क्या करेंगे, हम दोनों के दोनों सिलेंडर हैं उन दोनों का वॉल्यूम जोड़ देंगे तो टोटल वॉल्यूम आ जाएगा इसका। तो कैसे, पहले वाले का नीचे का पाई आर स्क्वायर, आर कितनी है नीचे वाले की बारह है, इंटू बारह इंटू एच कितनी है टू हंड्रेड ट्वेंटी, दो सौ बीस, प्लस दूसरे वाले का ऊपर वाले का वॉल्यूम ऐसे ही pi r square h, pi into r का स्क्वायर यानी एट का स्क्वायर और इंटू में एच कितनी है सिक्सटी। तो इस प्रकार से कर लेते हैं।
तो इन दोनों में से कॉमन निकाल लीजिए आप लोग। कॉमन निकाल लेंगे तो देखिए क्या हो जाएगा कॉमन। आप पाई निकाल सकते हैं, पाई निकाल दिया आपने, और क्या निकाल सकते हैं, फोर निकाल सकते हैं दोनों जगह से, इसमें से ही फोर, फोर निकाल दिया, यहां से भी मैंने फोर निकाल दिया। और यहां पर आप दस, दस निकाल सकते हैं, दस निकाल लीजिए। तो यहां बचेगा क्या, देखिए आपके पास पाई निकल गया चार तीन बारह तीन, और यहां भी तीन बच गया, और इसी प्रकार दस निकाला था तो यहां पर बाईस बच गया, और प्लस में यहां क्या बचा, ये आठ दो बार है ना, तो चार इससे आठ से आठ को चार डिवाइड करेगा तो यहाँ पे टू, और इंटू में फिर दूसरी बार है तो टू, और इंटू में दस से डिवाइड किया था तो यहाँ पे छह आ गया। तो इस प्रकार से पाई की जो वैल्यू है थ्री पॉइंट वन फोर रख दीजिए, मैं रख देता हूं थ्री हंड्रेड फोर्टीन अपॉन में हंड्रेड कर दिया मैंने, पॉइंट हटा दिया। यहाँ चार चौके सोलह गुना में दस, और इंटू में क्या हो गया, देखो बाईस सिक्का एक सौ तीन तिया नौ, बाई नीमा एक सौ अट्ठानवे, और प्लस छह दूनी बारह, बारह दूनी चौबीस, इस प्रकार से आ जाता है। तो ये हो गया। अब क्या करिए आप लोग, जीरो से एक जीरो कैंसिल कर दीजिए, तो तीन सौ चौदह, तीन सौ चौदह गुना में सोलह और अपॉन में टेन हो गया, और इंटू में आठ और चार बारह, नौ और दो ग्यारह और एक बारह, और एक और एक दो, दो सौ बाईस। तो अब आप क्या कर लीजिए, इनकी मल्टीप्लाई कर लीजिए, क्योंकि डिवाइड करने में फिर दिक्कत आएगी, क्योंकि फिर डिवाइड करने में थोड़ा सा लंबी कैलकुलेशन हो जाती है। तो मल्टीप्लाई करेंगे तो देखिए किस तरह से तीन सौ चौदह और गुणा में सोलह, सोलह चौके चौसठ, सोलह एकम सोलह और छह बाईस, उसके बाद सोलह तीन अड़तालीस और दो पचास, और गुणा में क्या है दो सौ बाईस अपॉन में टेन। तो ये आ गया इसका इतने सेंटीमीटर क्यूब, क्या इसका वॉल्यूम आ गया बच्चों। अब इस वॉल्यूम आपको क्या करना है, इसका वजन निकालना है। तो वजन किस तरह से दिया है, वन सेंटीमीटर क्यूब में कितना वजन दिया है इसने, एट ग्राम। तो आप क्या कर दीजिए बच्चों, इसको आठ से गुणा कर दीजिए, तो इसके क्या बन जाएंगे, इसका वजन आ जाएगा, यानी कि मास आ जाएगा इसका। तो मास निकालने के लिए क्या करें आप, इसकी मल्टीप्लाई कर देते हैं पांच जीरो दो चार, पांच हजार चौबीस गुणा दो सौ बाईस और अपॉन में टेन है, इंटू में क्या कर देते हैं आठ। तो ये ग्राम में आंसर आएगा, क्योंकि ये आठ ग्राम दे रखा है पर सेंटीमीटर क्यूब। तो अब आप इसके किलोग्राम कैसे बनाएंगे, अपॉन में क्या करते हैं वन थाउजेंड, ठीक है ना, ग्राम के किलोग्राम बनाने के लिए, तो ये किलोग्राम बन जाएगा फिर। तो आप जब मल्टीप्लाई करेंगे तो देखिए किस तरह से आएगी। मल्टीप्लाई करेंगे तो पहले आठ किससे कर दीजिए, आठ चौके बत्तीस, आठ दूनी सोलह और तीन उन्नीस, और फिर आठ पंजे चालीस, और मल्टीप्लाई में क्या है दो सौ बाईस और नीचे क्या है बच्चों टेन। तो मल्टीप्लाई कर लेते हैं, क्या आएगी देखिए चालीस एक सौ बानवे की, यहां पर कर लेता हूं मैं चालीस एक सौ बानवे की किससे, दो सौ बाईस के साथ। तो करेंगे तो बच्चों क्या आ जाएगा, दो दूनी चार, दो में अठारह, दो एकम दो एक तीन, जीरो दो चौके आठ, फिर से यही चार, फिर आठ आएगा, फिर तीन आएगा, फिर जीरो और फिर आठ, फिर से दो से करोगे तो फिर वही शुरू में चार, फिर आठ, फिर तीन, फिर जीरो और फिर आठ। तो जोड़ेंगे तो देखिए क्या आ जाता है, चार आठ चार बारह, आठ चार बारह और तीन पंद्रह और एक सोलह, आठ तीन ग्यारह और एक बारह, और आठ तीन ग्यारह और एक बारह, आठ एक नौ और फिर यहाँ पर आठ। तो इसमें यहाँ पर अब नीचे जीरो कितनी है देखिए वो देख लेते हैं। यहाँ पर देखिए जब मल्टीप्लाई करी थी ना टेन था और साथ में क्या था ये थाउजेंड था, तो यहाँ पर कितना हो गया था चार जीरो हो गई थी। नीचे वाले की जब मल्टीप्लाई करेंगे तो चार स्थान छोड़ दीजिए तो क्या आ जाएगा आपके पास एट नाइन टू पॉइंट दो छह दो चार किलोग्राम। इस प्रकार से आपका आंसर आ जाता है कि इसमें वजन कितना होगा। ठीक है, तो उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है उसमें क्या है, आप कहीं तक भी उत्तर छोड़ सकते हैं इसमें, दो स्थान तक तीन स्थान तक, ठीक है, इतने किलोग्राम आ जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कहता है देखिए, नेक्स्ट में दिया इसने आपको क्या, एक solid consist of right circular cone of height 120 centimetre and radius 60 centimetre standing on a hemisphere of radius 60 centimetre is placed upright in a right circular cylinder full of water such that it touches the bottom. तो देखिए क्या है यहां पर क्वेश्चन नंबर सेवन में क्या दिया है, आपके पास एक सॉलिड है बच्चों, किस तरह का solid consist of a right circular cone of height 120 centimetre radius 60 centimetre standing on a hemisphere. तो देखो आपके पास क्या है, एक हेमिस्फीयर है बच्चों, और इस हेमिस्फीयर के ऊपर क्या है, एक कोन है। ये पहले हेमिस्फीयर बना लेते हैं इस प्रकार से, और इसके ऊपर क्या रखा गया है, एक कोन रखा गया है ये इस तरीके से। अब क्या कहा है इन दोनों के बारे में इसने, ये हो गई रेडियस, दोनों की रेडियस कितनी है 60 सेंटीमीटर, तो ये हो गई 60 सेंटीमीटर। और उसके बाद ये जो कोन है इसकी जो हाइट है वो क्या दे रखी है इसने, वो दी है 120 सेंटीमीटर, ठीक है, 120 सेंटीमीटर। अब ये यूं का यूं क्या कर दिया इसको, इसको एक सिलेंडर में रख दिया बच्चों। तो कहता है find the volume of water left in the cylinder if the radius of the cylinder is 60 centimetre and its height is 180 centimetre. अब देखिए इसको रखा किस तरह के सिलेंडर में है, ऐसे सिलेंडर में रखा गया जैसे यूं का यूं अपरा मतलब रख दिया गया। ये एक सिलेंडर है किस तरह का, यूं का ए यूं इस प्रकार से रख दिया उस, उसके अंदर सिलेंडर के अंदर। और ये सिलेंडर है जो फुल ऑफ वाटर है, पानी से भरा हुआ है इस सिलेंडर में रखा जिसमें इसको, तो ये हो गया सिलेंडर, ठीक है। और सिलेंडर के बारे में बताया क्या है, किस तरह का है ये पानी से भरा हुआ जो सिलेंडर है जिसके अंदर इसको हमने रखा इस सॉलिड को। ये सॉलिड किस रूप में था, नीचे से तो था हेमिस्फेरिकल, ऊपर से था कोनिकल, दोनों इस प्रकार का बनाया हुआ था। ये, ये यूं का यूं इस सिलेंडर के अंदर रख दिया। एक बात देखिए आप लोग, इस सिलेंडर की जो हाइट दे रखी है इसने वो दी है 180 सेंटीमीटर, ये है 180 सेंटीमीटर, ठीक है, 180 सेंटीमीटर। और बच्चों इसकी जो रेडियस है सिलेंडर की वो कितनी है, यहां से यहां तक वो दे रखी है इसने वही 60 सेंटीमीटर, इसी के बराबर, इन दोनों के बराबर ही, ठीक है। अब ध्यान से देखिए, आपने जो सॉलिड रखा है ना, इस टोटल की कंप्लीट हाइट कितनी हुई, देखो जो अंदर रखा है ये भी तो इतना ही हुआ ना, क्योंकि 120 तो यहां तक थी और नीचे ये रेडियस है इसकी हेमिस्फीयर की, तो ये है 60, तो ये टोटल ये भी तो कितनी बनती है, ये भी तो 180 ही बनती है। इस पूरे की हाइट भी कितनी बनती है, ये जो कोन प्लस में हेमिस्फीयर है ये भी कितनी है 180 सेंटीमीटर। और रेडियस कितनी है इसकी भी, रेडियस भी इन दोनों की 60 ही थी और सिलेंडर की भी 60 ही है। इसका मतलब सेम हाइट हो गई और सेम रेडियस, ठीक है, पूरे की पूरे की पूरे सिलेंडर की भी हाइट इतनी और ये जो अंदर सॉलिड रखा हमने इसकी भी 180 हो गई, ठीक है, दोनों की बराबर हो गई। रेडियस भी क्या है, इसकी भी सेम, इसकी भी सेम और इस सिलेंडर की भी सेम। अब ये पानी से भरा हुआ था तो इसके अंदर जो रखेंगे ना ये सॉलिड, ये सॉलिड क्या करेगा, कितना पानी बाहर निकाल लेगा, जितना इसका वॉल्यूम होगा, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है, ये कहता है कि जो पानी बचेगा ना फिर ये रखने के बाद उस पानी का वॉल्यूम, जो वाटर बचेगा उसका वॉल्यूम आपको निकालना। तो कैसे निकाल लेंगे, सिलेंडर के वॉल्यूम में से ही सॉलिड का जो वॉल्यूम है वो सब्ट्रैक्ट कर देंगे, तो आपके पास क्या आ जाएगा, बचा हुआ पानी जो ब-, मतलब इसके अंदर बचेगा ना वो बस उसका वॉल्यूम आ जाएगा। तो कैसे करेंगे देखिए, वॉल्यूम ऑफ रिमेनिंग वाटर, ठीक है, या लेफ्ट वाटर, तो volume of left, left water, तो ये जो पानी शेष बचेगा इसका वॉल्यूम कैसे निकालने, वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर, सिलेंडर का वॉल्यूम निकालने, तो सिलेंडर पानी का भरा हुआ था, इसमें से किसका सब्ट्रैक्ट कर दें, volume of conical part, conical part plus किसका, volume of hemispherical part, volume of hemispherical part, hemispherical part. तो बच्चों ये दो, ये जो दो, अंदर रखा था ना, इसका मैंने दोनों का जोड़ के इसमें से मैं घटा रहा हूं सिलेंडर वाले में से, तो सिलेंडर का हो गया pi R square H, pi R कितनी है इसकी 60 इंटू में 60 और इंटू में एच कितनी है सिलेंडर की 180 माइनस में कोन का हो गया one by three pi R का स्क्वायर, आर वही है 60 इंटू 60 और एच कितनी है इसकी देखो 120 है कोन की 120 और प्लस यहां पर मैं ब्रैकेट लगा दूं प्लस इसका क्या हो गया, इसका जो हेमिस्फीयर है इसका होता है two by three pi R cube, pi R की क्यूब, आर कितनी है इसकी 60 है, तो 60 इंटू 60 इंटू 60 इस प्रकार से हो जाता है, ठीक है। तो बच्चों देखो इसमें जब आप ये वॉल्यूम निकाल लेंगे तो किस तरीके से होगा, कॉमन क्या क्या निकलता है इनमें से वो निकाल लेते हैं। देखो यहां से मैं निकाल लेता हूं, पाई भी निकल जाएगा तीनों में है, साठ गुणा में साठ भी तीनों में है या नहीं, बिल्कुल है, और गुणा में एक सौ अस्सी और एक सौ बीस और साठ में से साठ निकल जाएगा, तो साठ निकाल दिया एक बार और, तो बचा क्या है यहां पर, देखो यहां से पाई भी निकल गया, ये भी निकल गई, और यहां इसमें से साठ भी निकाल दिया, तो साठ थी एक सौ अस्सी, यहां पर थ्री बच गया माइनस में, फिर ब्रैकेट स्टार्ट यहां पर, तो यहां पाई तो निकल गया, वन बाई थ्री बच गया, एक तो वन बाई थ्री मैंने साठ भी निकाल दिया, साठ भी, और एक बार और साठ निकाल दिया, एक सौ बीस में से साठ घटाएंगे तो यहां पर टू बचेगा, तो two plus two by three बच गया, टू बाई थ्री, पाई बाहर निकल गया, पाई निकल गया, साठ साठ और साठ भी निकल गया, बस टू बाई थ्री बच गया। तो इस प्रकार से ये बच गया। तो ये आया कितना देखिए, अब पाई बाईस बटे सात लिख देते हैं, गुणा में ये साठ गुणा साठ गुणा साठ, छक छक छत्तीस का दो सौ सोलह, और इसके बाद तीन जीरो, और यहां पर क्या बचता है देखिए, यहां पर टू बाई थ्री है ना, प्लस टू बाई थ्री, तो two by three plus two by three यानी फोर बाई थ्री, यानी कि थ्री माइनस यहां पर गुणा कितनी बन गई देखिए फोर बाई थ्री, तो फोर बाई थ्री लिख देते हैं इसमें, तो ये आ गया। तो बच्चों ये हो गया बाईस, ट्वेंटी टू अपॉन में सेवन, इसी तरीके से, ठीक है। तो ट्वेंटी टू अपॉन सेवन, और उसके बाद क्या इक्कीस के बाद दो सौ सोलह के बाद टू सिक्सटीन के बाद ट्रिपल जीरो, और इंटू में देखो तीन तीन नौ, नौ में से चार घटाइए पांच, फाइव बाई थ्री इतने आ जाता है, ठीक है। अब इसमें क्या कर लेंगे, जब आप इसका वॉल्यूम निकाल लेंगे तो कितना आएगा देखिए, इसमें जो भी बचेगा तो वो आएगा, आप इसको सोल्व कर दीजिए, तो सोल्व करेंगे तो देखो क्या बनता है, ये इससे कट जाएगा, क्या आ जाएगा तीन सत्ते इक्कीस, तीन दूनी छह, और फिर इसके बाद तीन जीरो, और इसी प्रकार। तो अब इसको कैसे सोल्व करेंगे, आप इसकी क्या कर लीजिए, मल्टीप्लाई कर लीजिए, बाईस गुणा में पांच, एक सौ दस गुणा में बहत्तर हजार अपॉन में सेवन, वन हंड्रेड टेन, एक सौ दस गुणा में सेवेंटी टू के बाद थ्री जीरो है ना, और उसके बाद अपॉन में सेवन। तो बच्चों मल्टीप्लाई कीजिए, ग्यारह दूनी बाईस, उसके बाद ग्यारह सत्ते सतहत्तर और दो, सेवेंटी नाइन हो जाएगा, उसके बाद जीरो कितनी होगी चार, तो फोर जीरोज, तो उसके अपॉन में सेवन है बच्चों, तो सेवन से डिवाइड करेंगे तो देखो क्या बनेगा, सेवन वन जा सेवन, एक सात एकम सात, और उसके बाद क्या होगा दो बचेंगे, सात या इक्कीस एक, फिर दस हो गया, सात एकम सात, कितने बच गए तीन, फिर सात चौके अट्ठाईस, फिर दो बचता है, ठीक है, तो फिर बीस हो गया, फिर से बीस होने के बाद क्या करोगे आप, सात दूनी चौदह और फिर छह, सात तो आठ ही छप्पन, इस प्रकार से चलता जाता है आगे आगे, चार सात पंजे पैंतीस, ठीक है, इतने सेंटीमीटर क्यूब। लेकिन है ना, अब यहां पर <clears throat> अगर आपको ये मीटर क्यूब में आंसर निकालना हो तो सेंटीमीटर के मीटर कैसे बनाते हैं बच्चों, आप देखो इसने मीटर क्यूब में आंसर मिलेगा आपको जब आप इसका आंसर देखेंगे तो आपकी बुक में। तो एक मीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं, एक metre is equal to hundred centimetre, ठीक है, सेंटीमीटर में देखें तो। और आप अगर एक मीटर क्यूब लेंगे तो कितने सेंटीमीटर क्यूब होंगे, उसकी तीन बार गुणा होगी ना, हमने एम की तीन बार गुणा कर दी, मीटर की क्यूब कर दिया, तो तीन बार गुणा का मतलब है एक के बाद छह जीरो, तो आप एक के बाद छह जीरो लगाएंगे यहां पर, तो आप मीटर क्यूब में बदलने के लिए क्या हो जाएगा, एक दो तीन चार पांच छह, तो छह स्थान छूटेंगे आपके, तो छह छूटेंगे तो क्या हो जाएगा, देखिए एक दो तीन चार पांच छह, क्या बचा बच्चों, वन पॉइंट वन फिर थ्री वन। आगे लिखना चाहें तो लिख दें, नहीं तो आप यहीं पे, यहीं पे भी छोड़ सकते हैं, वन पॉइंट थ्री वन फोर यहां पर इस तरह से आ जाता है, या one point one three one, one point one three one आ जाता है आपके पास। और बाकी को तो चाहे तो लिख दें, नहीं तो ना, ना लिखें, तो ये मीटर क्यूब में आपका आंसर आ जाएगा, इस प्रकार से आ जाता है। उसके बाद यानी इसका बचे हुए पानी का ये वॉल्यूम निकल जाता है। तो बच्चों क्वेश्चन नंबर एट में जो दिया है इसने ये दे रखा है, क्या आपके पास क्या है, एक स्फेरिकल वेसल है इस प्रकार का, ये ऐसे है, ठीक है। इस स्फेरिकल वेसल की जो नेक है, गर्दन है, वो कैसी है, वो है सिलेंड्रिकल। तो बना लेते हैं, ये हो गई इसकी नेक और नीचे से स्फेरिकल है, इस प्रकार का बर्तन है, ठीक है। और इसका जो दिया है, इसके बारे में क्या क्या दिया इसने, इसका जो नीचे वाला पार्ट है स्फेरिकल पार्ट, इसकी जो रेडियस है वो कितनी है, डायमीटर दे रखा है कितना, 8.5 सेंटीमीटर। तो इसकी जो रेडियस हो गई, पॉइंट हटा लेता हूं पहले तो मैं, 85 अपॉन में 10, ये तो डायमीटर था, तो आप 2 से और मल्टीप्लाई कर दीजिए इसको, नीचे 2 से डिवाइड कर, कर लीजिए, तो ये आ गया सत्रह पंजे पचासी और दो पंजे दस, इस प्रकार से हो गया। तो सेवनटीन बाई फोर रेडियस आ गई, सेवनटीन बाई फोर सेंटीमीटर, ठीक है। उसके बाद ये जो ऊपर वाला पार्ट है, इसकी जो हाइट है वो कितनी दे रखी है इसने, ये दे रखी है। नेक की जो हाइट है ये है एट सेंटीमीटर लॉन्ग, यानी हाइट तो है एट सेंटीमीटर, और जो डायमीटर है वो है टू सेंटीमीटर, तो रेडियस हो गई वन सेंटीमीटर। अब आपको इसका क्या निकालना है, इसका वॉल्यूम निकाल करके, कि बच्चे ने बताया, लड़की ने, कि इसका वॉल्यूम जो है वो क्या है, three hundred forty five centimetre cube. तो ये बताना है कि ये सही है या गलत है, और एग्जैक्ट वॉल्यूम क्या है यदि ये सही नहीं है तो। देखिए कैसे निकालना है, आप दोनों का वॉल्यूम निकाल करके ऐड करेंगे तो वॉल्यूम जब आप इस वेसल का निकाल लेंगे तो वॉल्यूम ऑफ स्फेरिकल पार्ट यानी कि Four by three pi r cube, ऐसे निकाल लेंगे ना, पाई आर क्यूब. और प्लस में ऊपर वाले का कैसे निकाल लेंगे, ऊपर वाले का निकलेगा पाई आर स्क्वायर एच। तो निकालिए, इन दोनों में से कॉमन तो क्या हो गया, दोनों में से कॉमन हो गया सिर्फ पाई। पाई की वैल्यू दे रखी है इसने three hundred fourteen, three point one four, यानी कि इसका पॉइंट हटा लेता हूं मैं, अपन में हंड्रेड कर लेता हूं। और इनटू में यहां पर बचा क्या, यहां तो एक तो फोर बाई थ्री बच गया बच्चों, लिख दिया मैंने। और इनटू में आर की क्यूब, आर क्या थी इसकी सेवनटीन बाई फोर, तो उसकी क्यूब, तो सत्रह सौ मतलब सेवनटीन की जो क्यूब है वो बनती है उनचास सौ तेरह, उनचास सौ तेरह, और नीचे फिर चार की क्यूब क्या होगी बच्चों, चौसठ, ऐसे होगा ना। फोर बाई थ्री मैंने एज इट इज लिख दिया, आर की क्यूब, आर कौन था सेवन बाई फोर, इसका क्यूब कर दिया, सत्रह की तीन बार गुना उनचास सौ तेरह और चार की क्यूब चौसठ, ठीक है, हो गया ये प्लस। अब यहां क्या करें, पाई तो कॉमन निकल गया था, आर स्क्वायर, आर कितनी है इसकी एक है, एक का स्क्वायर तो एक ही होगा, और इनटू में एच कितनी है इसकी एट, तो ऐसे लिख दिया हमने, ठीक है। तो देखिए बच्चों क्या बन गया ये, चार से ये सोलह, सोलह चौके चौसठ होता है, ठीक है। तो ये बन गया कितना, तीन सौ चौदह अपॉन में हंड्रेड, और अंदर देखिए क्या हो गया आपके पास उनचास सौ तेरह, उनचास सौ तेरह, और नीचे क्या हो गया बच्चों सोलह तीन अड़तालीस, ऐसे हो गया, प्लस में आठ, आठ एक आठ, तो यहां से अब इसका एलसीएम लेंगे तो थ्री हंड्रेड फोर्टीन अपॉन में हंड्रेड, और साथ में बच्चों यहां पर क्या हो गया, देखिए इसका एलसीएम लेंगे तो फोर्टी एट आ गया, और ये बन के आ गया देखिए उनचास सौ तेरह और प्लस में आठ आठी चौसठ और आठ चौके बत्तीस और छह अड़तीस, इस प्रकार से हो गया, ठीक है। तो ये मल्टीप्लाई हो गई इनकी दोनों की। तो अब देखो ये क्या आया, तो इसमें आप जब जोड़ेंगे तीन सौ चौदह अपॉन में हंड्रेड और इंटू में चार और तीन सात, आठ और एक नौ, और इसी प्रकार से तीन और नौ बारह, चार और एक पांच, और नीचे है फोर्टी एट, ऐसे हो गया। अब इसको और क्या कर सकते हैं आप टू से डिवाइड कर सकते हैं, तो यहां पर आ जाएगा ट्वेंटी फोर और यहां क्या बन जाएगा बच्चों एक सौ सत्तावन, ये आ गया। तो एक सौ सत्तावन की आप इससे गुणा करेंगे तो थोड़ी सी कैलकुलेशन में लंबी लंबाई बनती है बच्चों, पांच दो नाइन सेवन की किससे एक सौ सत्तावन से मल्टीप्लाई किया आपने, तो करिए दोस्ती उनचास, सात नीम तिरसठ और चार सड़सठ, सात दूनी चौदह और छह बीस, सात पंजे पैंतीस और दो सैंतीस, इस प्रकार से बन गई। उसके बाद पांच से पांच सत्ते पैंतीस, पांच ने पैंतालीस और तीन अड़तालीस, ठीक है, पांच दूनी दस और चार चौदह, फिर पांच दो पच्चीस और एक छब्बीस, ऐसे बन गई, ठीक है। उसके बाद फिर एक से करेंगे तो क्या आएगा पांच हजार दो सौ सतानवे, पांच हजार दो सौ सतानवे, जोड़िए इसको, <clears throat> तो जोड़ेंगे तो नौ, सात और पांच बारह, उसी प्रकार से आठ सात पंद्रह और एक सोलह, नौ और सात सोलह और चार बीस और एक इक्कीस, छह तीन नौ और दो ग्यारह और दो तेरह, पांच और दो सात और एक आठ। और नीचे क्या है देखिए हंड्रेड है, हंड्रेड के नाम के तो दो स्थान छोड़ देते हैं, और साथ में क्या है ट्वेंटी फोर, तो ट्वेंटी फोर से डिवाइड करते हैं इसको बच्चों। आठ सौ इकतीस को जब आप इससे डिवाइड करेंगे देखिए चौबीस तिया बहत्तर, तीन पे चलेगी ना पहले, चौबीस तिया बहत्तर तीन पे आ गई, बहत्तर तिरासी में से बहत्तर घटाएंगे, आठ तीन ग्यारह बचेंगे, तो ग्यारह और एक और उतार लिया, एक सौ ग्यारह हो गए ना। अब किस पे चलेगी देखिए चौबीस सौ के छियानवे, चौबीस सौ के छियानवे, छियानवे घटाइए इसमें से, तो ग्यारह में से छह पांच, और इसी प्रकार दस में से नौ एक, पंद्रह बच गए। फिर किसको उतारेंगे आप, एक उतार लिया था आपने, फिर उतारेंगे छह, तो अब देखिए किस पे चलेगी चौबीस, अब यहां पे चलेगी छह पे, चौबीस का एक सौ चवालीस, ठीक है एक सौ चवालीस बचते हैं। उसके बाद छह में से चार दो, पांच में से चार एक, बारह बच गए। उसके बाद दो उतारेंगे ना आप, तो देखिए तो यहां पॉइंट लग गया क्योंकि यहां पॉइंट था, ठीक है, तो पॉइंट लगा दिया आपने। अब चलाएंगे तो आगे देखिए किस पे चलेगी ये, एक सौ बाईस हो गया, तो चौबीस पंजे एक सौ बीस, पांच पे चल गई, एक सौ बीस हो गया, तो बचा कितना दो। फिर किसको उतारेंगे आप, फिर उतारेंगे नौ को, तो अब देखिए चौबीस एकम चौबीस, इस प्रकार से चलता जाता है आगे आगे, तो ये आ जाता है three hundred forty six point five one centimetre cube, तो ये आया इसका वॉल्यूम। लेकिन इस बच्चे ने क्या बताया था, उसने उसने बताया था three hundred forty five centimetre cube, तो सीज मतलब इनकोरेक्ट, वो लड़की है जो उसने जो वॉल्यूम कैलकुलेट किया था वो गलत था, सही वॉल्यूम ये आएगा। तो इस प्रकार से आपकी एक्सरसाइज कंप्लीट होती है बच्चों। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।